नमस्कार दोस्तों Employee Khabar चैनल के एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत। दोस्तों EPFO employee provident fund organisation की ओर से 2021 की शुरुआत में ही यहाँ पर जो PF के खाताधारक होते हैं ईपीएफ़ओ में जिनका खाता है, उनकी बैंक की KYC हो, आधार की KYC हो, पैन कार्ड की KYC हो, यानी कि किसी भी तरह की KYC EPF खाते में उनको करवानी हो तो उसको लेकर यहाँ पर जो है नए update कर दिए गए हैं, कुछ नए नियम यहाँ पर बना दिए गए हैं और जो अब यहाँ पर पुराना जो KYC करने का पैटर्न था वो भी पूरा यहाँ पर चेंज कर दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में यही जानकारी आपको प्रोवाइड करने वाले हैं कि आप अपनी बैंक KYC, Aadhaar KYC, PAN card KYC या अपने PF के अकाउंट में किसी भी तरह की KYC यहाँ पर कर रहे हैं तो अब नए तरीके से किस तरह से आपको KYC यहाँ पर करना होगा और जो नए नियम आए हैं वो यहाँ पर क्या है। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बता देते हैं कि क्या-क्या नए update यहाँ पर किए गए हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, मैं इस वक्त यहाँ पर EPFO employee provident fund organisation की website E P F India dot G O V dot in पर हूँ। यहाँ आपको जो है KYC अपडेशन का एक ऑप्शन यहाँ पर मिल रहा होगा। इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं एक नया पेज आपके सामने यहाँ पर ओपन होता है, जिसमें कि आपको अपना यूएनए नंबर, अपना पासवर्ड और ये जो कैप्चा यहाँ पर दिया हुआ है, ये कैप्चा यहाँ पर डालकर साइन इन करना होता है। तो चलिए मैं अपना यूएनए नंबर, पासवर्ड और कैप्चा डालकर साइन इन कर लेता हूँ। दोस्तों साइन इन करने के बाद कुछ इस तरह का पैटर्न आपके सामने ओपन होता है। इसे जो है यहाँ से हम हटा देंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि आपका जो अकाउंट है इसके यहाँ पर एक मैनेज का सेक्शन यहाँ पर आपको दिखेगा। इस मैनेज सेक्शन में आपको यहाँ पर KYC नाम का एक बटन मिल जाएगा, जिस पर आप क्लिक करते हैं तो आपका यहाँ पर KYC करने का जो update होता है, KYC आपको किस तरह से करनी है, उसका पूरा पैटर्न यहाँ पर जो है चेंज हो चुका है। पहले यह पैटर्न आपको जो है अल, कुछ अलग डिज़ाइन में यहाँ पर था, अब यहाँ पर इसका जो है डिज़ाइन भी चेंज कर दिया गया है और कुछ नियम भी यहाँ पर बदल दिए गए हैं। यहाँ पर दो इंस्ट्रक्शंस आप देख पा रहे होंगे। तो पहला इंस्ट्रक्शंस है कि KYC करने के लिए जैसे आपने यहाँ पर जो है update किया है तो उसके 60 दिन के बाद ही यह जो है आपका एम्प्लॉयर, यदि 60 दिन के अंदर आपकी कंपनी, आपका नियोक्ता, जिस भी कंपनी में आप कार्य करते हैं, जिस भी ठेकेदार के अंदर भी आप कार्य करते हैं, आपने ऑनलाइन अपनी KYC यहाँ पर update की और आपकी KYC आपका नियोक्ता, आपका एम्प्लॉयर, आपका ठेकेदार 60 दिन के भीतर जो है यहाँ से अप्रूव नहीं करता है तो 60 दिन के भीतर जो है वह ऑटोमेटिक ही 60 दिन के बाद वह जो है ऑटोमेटिक ही यहाँ इनवैलिड हो जाएगा, यानी कि 60 दिन के बाद आपको फिर से दोबारा अपनी KYC यहाँ पर करनी होगी। ये ईपीएफ़ओ की तरफ से लाया गया 2021 का नया नियम है। तो ये नियम पर्सनल तौर पर मुझे यहाँ पर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, क्योंकि इससे जो है ना यहाँ पर नियोक्ता को बेनिफिट मिल रहा है ना तो कर्मचारी को बेनिफिट मिल रहा है। यहाँ पर कुछ ऐसा update होना चाहिए था जिससे कि कर्मचारी को भी बेनिफिट हो और नियोक्ता को भी बेनिफिट हो। जैसे कि यहाँ पर 60 दिन की बात कही जा रही है, वहीं पर इसे जो है 15 या 20 दिन की डेडलाइन दी जानी चाहिए थी। और इसके बाद भी यदि एम्प्लॉय की KYC यहाँ पर नियोक्ता के द्वारा update नहीं की जाती है तो उसके पास ऑटोमेटिक कोई मैसेज चला जाए, ऑटोमेटिक कोई पॉपअप विंडो उसके सामने ओपन हो, इस तरह की कोई फैसिलिटी यहाँ पर जो है देनी चाहिए थी।
ताकि जो कर्मचारी अपनी KYC अप्रूवल के लिए यहाँ पर भेज रहे हैं उनकी KYC अप्रूवल जल्दी से जल्दी उन्हें मिले। तो इस update से कुछ खास बेनिफिट मुझे यहाँ पर जो है नहीं लगता है कि यहाँ पर कर्मचारियों को या नियोक्ताओं को होगा, लेकिन नियम तो नियम है। ईपीएफ़ओ की तरफ से अपने छः करोड़ से ज़्यादा PF खाता धारकों को सब्सक्राइबर्स के लिए यह नियम लागू कर दिया गया है। दूसरा नियम आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये है बैंक KYC से रिलेटेड। अब अपनी बैंक की KYC अब यहाँ पर करने जा रहे हैं तो आपका बैंक में जो आधार कार्ड नंबर लगा है और आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी जाएगा और ओटीपी आने के बाद, वो ओटीपी डालने के बाद ही आपकी यहाँ पर जो बैंक की KYC है ये यहाँ पर जो है अपने नियोक्ता के पास, आपके नियोक्ता के पास अप्रूवल के लिए यहाँ पर जाएगी। पहले ऐसा नहीं होता था, तो ये एक अच्छा update है। इससे आपकी जो है बैंक की सिक्योरिटी और ज़्यादा यहाँ पर अच्छी होगी। यदि आपके PF के यूएनए नंबर का पासवर्ड किसी को पता है, यदि वह चाहता भी है कि आपके बैंक अकाउंट नंबर की जगह वह अपना बैंक अकाउंट नंबर दे दे और आपके PF का पैसा निकाल ले, तो ऐसा करने से पहले उसको आपके मोबाइल नंबर पर आए हुए ओटीपी की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये एक सिक्योरिटी पर्पज़ से किया गया एक बहुत अच्छा update मुझे यहाँ पर लगता है। यहाँ नीचे आते हैं तो आप KYC अपडेशन में पहले आपको 10 से 15 डॉक्यूमेंट की लिस्ट यहाँ पर दिखती थी, लेकिन अब यहाँ पर केवल बैंक, पैन कार्ड, आधार नंबर और पासपोर्ट की चार ही विकल्प यहाँ पर दिए गए हैं जिनको कि आपको यहाँ पर KYC करनी होती है। पासपोर्ट की बात करें तो ये यहाँ पर जो है इंटरनेशनल लेवल के जो कर्मचारी है उन्हीं के लिए यहाँ पर है और आपको आपके बैंक, पेन और आधार तीन ही तरह की KYC आपको आपके अकाउंट में यहाँ पर करनी होगी। इसके अलावा यहाँ पर KYC pending for approval वाले सेक्शन में आपको अपनी अपनी KYC की है तो वह नियोक्ता के पास पेंडिंग है तो वो यहाँ पर दिखा देगा। जैसे इस केस में KYC अप्रूव हो चुकी है इसलिए ये वाला सेक्शन यहाँ पर खाली दिखा रहा है और यहाँ स्टेटस में वो चीज़ भी बता देगा कि कितनी तारीख को आपने जो है KYC यहाँ पर की थी और कितनी तारीख को यह एक्सपायर हो जाएगी वगैरह सारी डिटेल आपको यहाँ पर दिखा देगा। ये जो सेक्शन है यहाँ पर अप्रूव KYC का, इसमें आपको किस किस चीज़ों की KYC हो रखी है वो यहाँ पर दिखा देगा। साथ ही यहाँ पर जो है आपका साइन टाइप का एक नया ऑप्शन यहाँ पर जोड़ा गया है, एक्शन टाइम का ऑप्शन जोड़ा गया है और साथ ही यहाँ पर रिमार्क का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। इससे ये पता चलता है कि कब आपने जो है अपनी KYC अप्रूव करवाई थी और किसके थ्रू यहाँ पर जो है आपकी KYC अप्रूव की गई है। चलिए अब एक एक बार यहाँ पर हम बैंक, पेन और आधार की KYC को ओपन करके देख लेते हैं कि यहाँ पर जो है आपको किस तरह से अपनी KYC को अप्रूव करना होगा। पहले हम क्लिक करते हैं बैंक वाले ऑप्शन पर। बैंक ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद एक छोटा सा नया विंडो आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पर सभी KYC अप्रूवल में अब आपको जो आपके PF खाता धारक में नाम है वो नाम यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर जो है आपको देखने को मिलेगा। इसे जो है आप चेंज नहीं कर सकते हैं। यदि आपके नाम में गड़बड़ी है तो आपको जो है पहले नाम ही सुधारना होगा, उसके बाद ही ये सारी KYC यहाँ पर करनी होगी।
यहाँ पर जो है आपको आपका अकाउंट नंबर, अगेन आपका अकाउंट नंबर कंफर्म करना होगा और बैंक का आईएफएससी कोड आपको यहाँ पर डालना होगा। बैंक का आईएफएससी कोड डालने के बाद सेव बटन पर क्लिक करेंगे तो बैंक का आईएफएससी कोड यहाँ पर कंफर्मेशन करेगा कि उसी बैंक से है कि नहीं। यहाँ पर जो है आपके बैंक का नाम, आपकी ब्रांच का नाम यहाँ पर जो है लिखा हुआ आ जाएगा, जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि जो आईएफएससी नंबर आपने यहाँ पर दिया है वो सही दिया है या नहीं। लेकिन फिर भी यहाँ पर सावधानी आपको ये रखनी है कि बैंक का अकाउंट नंबर आपको सही डालना है, क्योंकि बैंक का अकाउंट नंबर गलत डालने पर यहाँ पर कोई इंस्ट्रक्शन आपको नहीं दिए जा सकते हैं। इसीलिए आपको बैंक का अकाउंट नंबर डालते समय सावधानी रखनी है। बात करते हैं पैन कार्ड की KYC की, तो पैन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, नाम आपका ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा और आपके पैन कार्ड का नंबर जो है आपको यहाँ पर डालना होगा और सेव बटन पर क्लिक कर देना है। इसी तरह से आधार वाले विकल्प पर हम क्लिक करते हैं तो नाम आपका ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा। आपका जो आधार कार्ड का नंबर है वो आपको यहाँ पर डालना है और सेव बटन पर क्लिक कर देना है। तो इस तरह से आप अपने जो नए नियम आए हैं उसके मुताबिक, जो नया पैटर्न यहाँ पर आया है उसके मुताबिक अपने epf खाते की KYC कंप्लीट यहाँ पर कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप कि आज के इस वीडियो में दी गई ये लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो, ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इसी तरह की PF, Pension और गवर्नमेंट योजनाओं की नई लेटेस्ट update जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी जानकारी के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा Employee Khabar चैनल के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।